Hi everyone, good evening, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो ये वीडियो जो है शनिवार के दिन का ही है, शाम का टाइम है। इस समय जो है करीब सात बज रहे होंगे। तो मैं बस यहाँ पे रात के खाने की तैयारी कर रही हूँ। और आज जो है खाने में बनेगा लौकी का कोफ्ता। तो लौकी का मैंने जो है कल अभी वो बनाया था ना, आ, एक कमेंट भी अच्छा आया था कि कतरा क्या होता है। तो जो है मतलब कुछ लोग पकौड़े बोलते होंगे, हमारे यहाँ जैसे यहाँ पे भी और मेरे मायके में भी लौकी का कतरा ही जैसे गोल गोल कट करके बेसन में डाल के बनाया जाता है ना, तो उसे कतरा ही हम लोग बोलते हैं। पकौड़े भी आप लोग बोल सकते हैं। जो है वही है जो है बेसन के घोल में लौकी का कटा हुआ जो है पीस लपेट के छानना होता है। तो वही आधा तो मैंने बना दिया था, आधा रह गया था, तो वही आज जो है कद्दूकस कर लिया है, मसाले वगैरह पीस लिए हैं, टमाटर, मिर्च, लहसुन, वही प्याज, और यहाँ पे लौकी में सारे मसाले और बेसन डाल दे रही हूँ। तो सारा मिक्स कर दिया और बहुत थोड़ा सा ही था, आधा तो मैंने बनाया ही था, आधे में मतलब बहुत पतला सा एकदम अच्छा मतलब लौकी था। जैसे होता है ना कि एकदम फ्रेश और छोटा रहता है ना, तो उसका जो है सब्जी या कुछ भी बनाओ तो बढ़िया बनता है। तो लेकिन ये है कि क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो जाती है। तो बस इतना ही बना, एक बार में ही सारा मैंने डाल दिया है। तो तबीयत भी मेरी जैसे दो दिन से थोड़ी सी गड़बड़, वही व्रत की वजह से ही थोड़ा सा वो हो गया था। तो आज एक एक वीडियो मैंने कल का जो है स्टार्ट किया था, आज जो है उसका एंड किया है। दोपहर में कपड़े वगैरह धुले थे तो फिर तो मन हुआ कि नहीं वीडियो वगैरह कुछ नहीं बनाऊंगी, लेकिन इस टाइम पे फिर जो है तबीयत थोड़ा सा सही लगा, आराम लगा जो है, तो फिर मैंने कंटिन्यू मतलब स्टार्ट कर दिया दूसरा ब्लॉग यहाँ से। तो बस यहाँ पे जो है कोफ्ते फ्राई कर लिए हैं और तेल थोड़ा सा निकाल के, तेल ज़्यादा था तो उसको थोड़ा सा निकाल दिया है। वैसे इन सब सब्जियों में ना थोड़ा सा तेल ज़्यादा रहता है तभी जो है सही लगता है, लेकिन बहुत ज़्यादा भी हो जाता है ना तो फिर ऑयली ऑयली सा लगता है। तो फिर मैंने ना ऐसे ही मतलब कोई भी चीज़ अगर फ्राई करके बनाती हूँ तो तेल जो एक्स्ट्रा रहता है उसको निकाल देती हूँ, फिर उसे सब्जी वगैरह में यूज कर लेती हूँ। तो बस उसमें जो है तेज़पत्ता, जीरा, हींग वही डाला, प्याज डाल दिया है और यहाँ पे मसाले डाल दे रही हूँ। मसाले मेरे सेम ही रहते हैं सारी सब्जियों में, बस एक आध में कुछ में जो है चेंज होते हैं, बाकी सब में एक ही रहता है। हाँ बस कम या ज़्यादा हो जाता है। जैसे हम अगर कोफ्ता बना रहे हैं, छोला वगैरह बना रहे हैं इस तरह का, तो उसमें थोड़ा सा टमाटर वगैरह बढ़ा के डाला जाता है, टमाटर प्याज, और टमाटर प्याज बढ़ रहा है तो मिर्च भी ज़्यादा हो जाता है। और ये सारी सब्जियां ना थोड़ी सी तीखी रहती हैं तभी अच्छी भी लगती हैं।
कम तीखा में ना ये बहुत जैसे फीका सा लगने लगता है। वैसे मैं ना बहुत कम तीखा, मेरे घर में जैसे तीखा बहुत ज़्यादा नहीं खाया जाता है तो कम ही बनाती हूँ, बहुत ज़्यादा मिर्च वगैरह नहीं डालती हूँ, लेकिन इस तरह का कुछ बना तो थोड़ा सा एक आध दो मिर्च बढ़ा देती हूँ। तो बस इधर मसाले भुन रहे हैं और इधर जो है चावल भी रख दिया है छोटे से कुकर में। रात में चावल जो है बहुत कम लिया जाता है, जैसे इस तरह ग्रेवी वाली सब्ज़ी कोई होती है तो चावल मैं बनाती हूँ और बहुत थोड़ा थोड़ा ही मतलब एक एक कलछी के बराबर सब लोग जो है लेते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं। तो इस छोटे वाले ये ना सिर्फ डेढ़ लीटर का कुकर है और इसमें भी रात के टाइम इसमें चावल बना देती हूँ तो हो जाता है। और तब तक ये आ गए थे, गांव में ही गए हुए थे, तो चॉकलेट उधर से लेके आए थे दो, एक तन्मय के लिए और एक में से आधा अपने खाए हैं और आधा जो है मैं खाई हूँ। तो बस यहाँ पे आटा भी निकाल लिया है और तब तक फ़ोन भी आ गया, तो बस वही काम होता रहता है, उसी में फ़ोन वगैरह आ जाता है तो बातचीत भी हो जाती है। और फ़ोन का ऐसा है ना कि मैं काम करते ही हुए ही जो है बात कर पाती हूँ। अगर खाली बैठ के बात करना हुआ ना तो वो मुझे लगता है ना कि वो टाइम वेस्ट हो रहा है। ऐसे तो ये हो जाता है ना कि चलो काम भी हो रहा है और बात भी हो गई, और बैठ के इस तरह से फ्री टाइम में अगर सोचो कि बात करना हो तो वो जो है ना लगता है कि इतना टाइम मेरा ख़राब हुआ सिर्फ बात करने में। तो इस टाइम पे ना रात के समय, जैसे शाम के टाइम, टाइम पे, सुबह तो नहीं खाली रहती हूँ या मतलब काम इतना ज़्यादा रहता है ना कि उस समय बात करना सही नहीं रहता है कि फिर काम में लेट लतीफ़ हो जाएगा। आ, शाम के टाइम रहता है कि थोड़ा सा रिलैक्स रहती हूँ, बहुत ज़्यादा काम नहीं रहते हैं या बहुत जल्दबाजी नहीं रहती है तो थोड़ा सा सही रहता है। तो इस टाइम पे ना बात वगैरह कर लेती हूँ। तो बस वही आटा लगाया, उसके बाद सब्जी भी हो गई तो रोटी बना दी और यहाँ पे खाना निकाल दे रही हूँ। तो पापा को खाना भिजवा दिया है और अभी यहाँ पे इनके लिए निकाल रही हूँ। तन्मय का भी थोड़ा सा लेट खाएगा तो वही तन्मय और मैं दोनों लोग साथ ही खा लेंगे। तो बस उसके बाद हम लोगों ने भी खाना खाया, थोड़ी देर बस वही वेट किया तन्मय का ही, मैं तो खा ही लेती लेकिन वही था कि उसको दे लेती हूँ उसके बाद ही खाती हूँ जो है। तो खाना पीना होने के बाद किचन वगैरह क्लीन किया, बर्तन वगैरह सब कुछ हो गया है। ये पूजा वाले बर्तन रह गए थे, तो पूजा वाले बर्तन ना कल वही जो मैंने पूजा की थी ना बृहस्पतिवार को रात को, तो शुक्रवार को कल के दिन ना ये बर्तन रह गया। सुबह मैंने मतलब मंदिर वगैरह थोड़ा सा साफ़ किया, बर्तन निकाले थे कि साफ़ कर दूँगी, और आज सुबह के टाइम क्या हुआ कि मैं पूजा भी अच्छे से नहीं कर पाई, इतनी ज़्यादा तबीयत भारी लग रही थी ना कि बस नहा के किसी तरह जो है मंदिर में दिया और ये बत्ती दिखा दिया, भोग लगा दिया, बाकी और कुछ जो है मैं नहीं कर पाई, हिम्मत ही नहीं हुई। तो बस इस टाइम पे सोचा कि बर्तन वगैरह धो लेती हूँ। जो काम हो जाता है ना वो हो जाता है, और जो रह जाता है ना तो फिर वो वही है कि रह ही जाता है। जिसको हाथों हाथ निपटा लिया जाए ना तो वो काम झटपट हो जाते हैं, और अगर हम छोड़ देते हैं तो फिर वो रह जाता है आजकल करने में। तो बस यहाँ पे सारे बर्तन धो लिए मैंने, और ये आज बास्केट भी मुझे धोना था, इसमें ना कुछ लगा हुआ था तो इसको मैं देख नहीं रही थी, मतलब आई हूँ जब से अपने यहाँ से, इसको मैंने धुला नहीं, एक हफ्ते तो हो ही गया, और इसको मैंने उठा के देखा भी नहीं कि इसमें कुछ लगा है कि नहीं। अचानक से मेरी नज़र आज सुबह गई है तो इसमें कुछ काला काला सा मुझे दिखाई दे रहा था, और तब से मेरे दिमाग में चल रहा था कि कब इसे जल्दी से अब मुझे धोना है जो है, लेकिन सुबह वही हिम्मत ही नहीं हो रही थी काम करने का बिल्कुल, मतलब। और रेस्ट भी मैंने, जब मेरी तबीयत जैसे ज़्यादा गड़बड़ हो जाती है ना तो मैं रेस्ट कर लेती हूँ कि एक आध दो घंटे ना सारा काम छोड़ के पहले रेस्ट कर लेती हूँ। उसके बाद होता है ना कि अगर रेस्ट कर लो तो फिर जब तबीयत सही हो जाता है ना तो आप स्पीड में जो है सारे काम निपटा सकते हो, और तबीयत ख़राब में ही धीरे धीरे अगर करते जाओ ना तो ना ही काम सही से होगा ना ही आराम सही से मिलेगा। तो अपना अपना सबका तरीका है, मेरा ये है। और मुझसे ना बहुत ज़्यादा जैसे मैं बर्दाश्त भी नहीं कर पाती हूँ, अगर कोई दिक्कत है ना तो फिर मैं बहुत ज़्यादा काम नहीं कर पाती हूँ, तो फिर रेस्ट करना ही ऑप्शन रह जाता है। तो वही सुबह तो छोड़ दिया था, लेकिन इस टाइम पे जो है थी मतलब एनर्जी थी जो है, तो बस झटपट सारे काम जो है निपटा लिए। तो बर्तन जो इसमें थे सबको हटाया, उधर टॉवल पे रख दिया है और तुरंत जो है बास्केट को साफ़ कर लिया। तो बस अब ये चार पाँच दिन के लिए ना इस काम से छुट्टी हो गई। हफ्ते में मतलब दो बार इसको साफ़ करती हूँ, कभी-कभी रह जाता है तो फिर एक हफ्ते हो जाता है। तो बस उसके बाद अभी मैं मिल रही हूँ आपसे नेक्स्ट मॉर्निंग, यानी संडे के दिन सुबह के टाइम। तो इस समय भी करीब जो है टाइम तो अभी अच्छे से याद नहीं है, साढ़े सात पौने आठ का टाइम हो रहा होगा, क्योंकि अभी नाश्ता वगैरह मैंने बनाया नहीं है। तो तन्मय को जाना है आज कोचिंग क्लास में, तो वही बस ये है कि टाइम इतना ही हुआ होगा। सुबह उठ गई थी मैं जल्दी ही, क्योंकि अभी जैसे पापा आ गए हैं ना तो वो संडे के दिन आश्रम जाते हैं, कोई संघ वगैरह है यहीं पे सारनाथ में, तो वहाँ पे ना ध्यान वगैरह कराया जाता है। तो हर संडे संडे बीच में एक आध दिन और होता है, तो वो इधर ही कहीं होता है पास में, तो सुबह नहीं होता है, और संडे के दिन एकदम सुबह में होता है, मतलब सात बजे।
सात बजे या साढ़े छः बजे शायद यहाँ से निकलते हैं। तो वही उनको चाय सुबह ही चाहिए होती है, मतलब नहा धो के चाय पी के सिर्फ जाते हैं, नाश्ता वगैरह वहाँ पे मिलता है। तो सुबह ही उठ गई थी, मतलब वही उठा देते हैं कि जो है चाय बना दो, नहीं तो ऐसे तो मैं संडे के दिन लेट ही थोड़ा सा उठती हूँ, लेकिन अभी पापा हैं तो मतलब उनको जाना रहेगा तो सुबह ही उठना पड़ेगा। तो वही उठ के चाय वगैरह बनाई, फिर बालों में तेल लगाना था वो सब हुआ, और भी जो छोटे मोटे काम है, चाय पिया बैठ के। तो संडे का दिन ऐसा होता है ना कि सुबह के टाइम चाय पीने में दस से पंद्रह मिनट चले जाते हैं कि थोड़ा सा रिलैक्स होके आदमी जो है चाय पी ले, और दिन तो टाइम चाय पीने का भी नहीं मिलता है। तो बस साफ़ सफाई करी और कपड़े भी एक तरफ मशीन में डले हुए थे, इन्होंने डाला हुआ था, यही साफ़ करते जा रहे थे। तो बस मैंने जो है निकाल के उसको सुखाने का काम था कि सूख जाए तो फिर मैं डालती जाऊँ, तो छत पे डाल दिया है और अभी कपड़े जो है मशीन में डाले हुए हैं। तो बस यहाँ पे जो है पास्ता मैंने उबाल दिया था पहले ही, बस बनाना था इसको। तो वही मैं सोच रही थी कि जब तन्मय को जाना रहेगा तो थोड़ा सा पहले बनाऊंगी, क्योंकि ठंडा हो जाता है ना तो सही भी नहीं लगता, उसके बाद गर्म करो ना तो ये बिल्कुल पता नहीं अजीब सा ही हो जाता है, सूखा सूखा सा। तो इनका मन नहीं था, इनकी तबीयत ना आज सुबह से ही मतलब कल से ही थोड़ी थोड़ी भारी तबीयत थी, शाम तक तो ज़्यादा ही हो गया, लेकिन पता नहीं लग रहा था कि बुखार की वजह से ऐसा हो रहा है। सुबह से ये बोल रहे थे कि खाने का बिल्कुल मन नहीं है, मेरा मन नहीं कर रहा है खाने का कुछ भी नाश्ता वगैरह, तो इसी वजह से मैंने ये पास्ता बना दिया, नहीं तो ये पास्ता खाते नहीं हैं तो फिर मुझे कुछ और बनाना होता, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था, तो इसी वजह से ये बना दिया ना कि थोड़ा थोड़ा ही सब लोग ले लेंगे। तन्मय खा लेता है और मैं भी खा लेती हूँ। तो बस वो नाश्ता मैंने अभी लेकिन किया नहीं है क्योंकि अभी नहाया नहीं है ना, तो सोचा कि नहा लेती हूँ, साफ़ सफाई तो हो ही गई है, नहा लेती हूँ, उसके बाद जो है नाश्ता वगैरह करूँगी। पोछा भी नहीं लगाया है क्योंकि आना जाना लगा हुआ है ना और अभी जल्दी सूख नहीं रहा है, तो पोछा थोड़ा बाद में लगाऊंगी, जब एकदम पूरा खाली हो जाएगा घर ना तब लगाऊंगी, कि अच्छे से लगा दूंगी ना तो फिर सूख जाएगा। तो बस उसके बाद मैंने भिंडी कट करके रख दी है कि नहा के आने के बाद ना बस मुझे बनाना रहेगा, फटाफट जो है खाना मैं बना लूँगी। और इस वाले रूम में आ गई हूँ तो यहाँ पे जो है बेड वगैरह सब कुछ सही किया और अभी जो है झाड़ू लगा दे रही हूँ। तो इस रूम की सफाई जो है डेली नहीं हो पाती है, लेकिन संडे के दिन हो गया, जिस दिन जल्दी खाली हो गई या उधर काम थोड़ा सा कम है तो इधर आके कर देती हूँ। और इसमें कपड़े इस समय इतने ज़्यादा फैल जाते हैं ना बरसात के टाइम पे, लेकिन जो है कल से धूप हो रही है, मतलब शाम को बारिश हो रही है लेकिन धूप भी हो जा रही है। सैटरडे को भी धूप हुई थी और जो है संडे को भी, मतलब आज भी देख ही रहे हैं धूप तेज़ हुई है।
तो कपड़े सारे सूख रहे हैं अच्छे से जो है, और साफ़ भी ज़्यादा हो रहे हैं। कल से ना कपड़े बहुत ज़्यादा साफ़ भी हो रहे हैं, क्योंकि धूप देख के ना, धूप नहीं होती है ना, बारिश होती है तो मैं बहुत ज़्यादा कपड़े नहीं साफ़ करती हूँ। फिर जो ज़रूरी होते हैं वही धुलती हूँ, बाकी सब ऐसे ही रखा ही रहता है। जब धूप हो जाती है अच्छे से तभी मैं कपड़े जो है धो देती हूँ। और धो के सुखाने के बाद ना अगर एक घंटे भी अच्छे से धूप निकली हुई है तो कपड़े सूख जाते हैं। तो बस उस रूम में झाड़ू लगाने के बाद फिर से दोबारा वाले जो कपड़े थे जो सूखे हुए थे, इनको भी ला के डाल दिया है। बेडशीट वगैरह भी धुलना था मुझे और भी था, लेकिन आज वो सब काम नहीं किया क्योंकि अभी ये ना पूरा भर जाएगा। कपड़े बहुत ज़्यादा हैं, बारी बारी से सारे कपड़े साफ़ हो रहे हैं, मतलब पापा के भी हैं और इनके भी हैं, तो ये सब हो जाएंगे। बाकी जो है कल मैं देखूंगी, अगर धूप रहेगा ना तो फिर कल मैं करूँगी। उसके बाद यहाँ पे नीचे आ गई हूँ तो कवर जो है ये गाड़ी का नया मंगाया हुआ था, तो इन्होंने आज सुबह ही गाड़ी वगैरह अच्छे से धुल दिया है, तो बस इस पे लगाना था। तो तन्मय है नहीं तो इन्होंने कहा आओ ज़रा लगवा दो, नहीं तो फिर ये भी रह ही जाएगा। और मुझे ना नहाने का वो हो रहा था कि अब मैं जल्दी से जाके नहा लूँ, फिर उसके बाद खाना वगैरह में लगूँ, क्योंकि नहाने के बाद अभी पूजा करना पड़ेगा, फिर मतलब पूजा वगैरह करने के बाद ही जो है खाना में लगूँगी। तो वही मैं जल्दी जल्दी कर रही थी। और मेरा ना नीचे आके कोई काम करने का मन नहीं होता है, लेकिन बस वही था कि कोई था नहीं तो मुझे ही हेल्प करवानी थी। और घर का काम ऐसा है ना कि कभी वही है कि मतलब एक के बाद एक काम लगे ही रहते हैं, कितना भी करते जाओ ना जैसे लगता है कि काम तो ख़त्म ही नहीं होता है। सुबह से शाम तक, अगले दिन भी फिर दिमाग में चलने लगता है कि कल ये करना है, ये करना है, तो काम ना मतलब कभी ख़त्म नहीं होने वाला है, कितना भी कर लो। तो बस यहाँ पे कवर वगैरह लगा दिया है मैंने, अब उसके बाद जो है नहाने जाऊँगी। तो बस वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.